नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel update your GS में। दोस्तों, डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन के उपलक्ष्य में 17 अप्रैल का दिन क्यों खास है, तो आज हम इस वीडियो में दोस्तों डॉक्टर सर्वपल्ली के बारे में कुछ जानकारियां प्राप्त करेंगे। तो चलिए टॉपिक की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यहाँ एक टैग लिखा हुआ है कि गुरु जिस पर सारा देश करे गुरूर। ठीक है, तो इनके बारे में थोड़ी जानकारियाँ हम इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, स्वतंत्र Bharat ke pahle uprashtrapati और दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन का निधन साल 1975 में 17 अप्रैल को हुआ था। तो दोस्तों, आपको अब पता हो गया होगा कि 17 अप्रैल का दिन क्यों खास है। तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ है कि 17 अप्रैल 1975 में इनका क्या हुआ था, निधन हुआ था। ठीक है दोस्तों, निधन हुआ था। राधाकृष्णन का जन्म दिवस पूरे देश में राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन के जन्म दिवस के रूप में राष्ट्रीय, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आपको और बता दें कि एक लेखक के रूप में 150 से अधिक रचनाएं, एक लेखक के रूप में 150 से अधिक रचनाएं इन्होंने लिखी हैं। और राधाकृष्णन का कार्यकाल काफ़ी कठिनाइयों से भरा रहा, मतलब इनके जीवन का कार्यकाल काफ़ी कठिनाइयों से भरा रहा। इनके कार्यकाल में जहां भारत और, जहां भारत और चीन के युद्ध हुए, वहीं भारत और पाकिस्तान के भी युद्ध हुए। इन्हीं, इनके कार्यकाल में भारत और चीन के युद्ध और भारत और पाकिस्तान के युद्ध हुए। वहीं पर दो प्रधानमंत्रियों की, मंत्रियों की पद पर रहते हुई मृत्यु। इनके कार्यकाल में दो प्रधानमंत्रियों के कार्यकाल, दो प्रधानमंत्रियों की पद पर रहते हुए उनकी मृत्यु हुई थी, इनके कार्यकाल में हुआ था, मतलब इन्हीं के जीवन काल में हुआ था। दोस्तों, और आपको बता दें कि इनकी शैक्षणिक उपलब्धियां क्या-क्या थीं, शैक्षणिक उपलब्धियां क्या-क्या थीं, बहुत ही खास माने जाते हैं इसके उपलक्ष्य में। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में 1936 से 1952 तक प्रोफेसर रहे थे। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में 1936 से 1952 तक ये प्रोफेसर रहे थे। उसके आगे क्या है इनकी उपलब्धियां, कोलकाता विश्वविद्यालय के अंतर्गत आने वाले जॉर्ज पंचम कॉलेज के, कोलकाता विश्वविद्यालय के अंतर्गत आने वाले जॉर्ज पंचम कॉलेज के प्रोफेसर के रूप में 1937 से 1941 तक कार्य किया है। ये रही दूसरी। और अगली है <clears throat> उन्नीस सौ उनतालीस से 1948 तक बनारस के हिंदू विश्वविद्यालय के चांसलर भी रहे थे। साथ ही साथ उन्नीस सौ उनतालीस से 1948 तक बनारस के हिंदू विश्वविद्यालय के चांसलर भी रहे थे। 1948 में 1948 में यूनेस्को में भारतीय प्रतिनिधि के रूप में अपनी उपस्थिति इन्होंने दर्ज कराई थी। नेक्स्ट है दोस्तों, 1940 में प्रथम भारतीय के रूप में ब्रिटिश अकादमी में चुने गए थे। 1940 में प्रथम भारतीय के रूप में ब्रिटिश अकादमी में चुने गए थे। और इनके बारे में थोड़ी और जानकारी है कि उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ बासठ तक दिल्ली विश्वविद्यालय के चांसलर भी रहे थे। दिल्ली विश्वविद्यालय के चांसलर भी उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ बासठ तक रहे थे। आगे थोड़ा जुटा लेते हैं जानकारी कि डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन का जन्म 5 सितंबर अठारह सौ अट्ठासी, इनका जन्म कब हुआ था? डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन का जन्म 5 सितंबर 1988 को हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी 17 अप्रैल 1975 को। तो इनके जन्म दिवस 5 सितंबर को, 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। और साथ ही साथ हम आपको बता दें कि 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। 5 सितंबर से एक महीने बाद पाँच सितंबर पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो हमको ध्यान देना है कि 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक के रूप में मनाया जाता है और 17 अप्रैल 1975 को इनकी मृत्यु हुई थी। <coughs> भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति और द्वितीय राष्ट्रपति रहे थे। यह है डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति और द्वितीय राष्ट्रपति रहे थे। और कितने वर्षों के बीच में? उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ के बीच में ये उपराष्ट्रपति रहे थे पाँच साल, और पाँच साल रहे थे राष्ट्रपति। वे प्रख्यात भारतीय संस्कृति के संवाहक, प्रख्यात इन्हें क्या क्या माना जाता है दोस्तों, एक बार हम देख लेते हैं। भारतीय संस्कृति के संवाहक, प्रख्यात शिक्षाविधि, महान दार्शनिक और एक आस्थावान हिंदू विचारक थे। डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन क्या क्या थे? भारतीय संस्कृति के संवाहक, प्रख्यात शिक्षाविद, महान दार्शनिक और एक आस्थावान हिंदू विचारक थे। उनके उनके इन्हीं गुणों के कारण सन उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने उन्हें सर्व सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न, सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से अलंकृत किया गया था। उनका जन्म उनका जन्म दिवस, उनका जन्मदिन 5 सितंबर भारत में राष्ट्रीय शिक्षक के राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपको यही एक बात स्पष्ट कर दें कि भारत सरकार ने उन्हें सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया था। वो पहले ऐसे व्यक्ति थे जो भारत रत्न से सम्मानित किए गए थे, डॉक्टर सर्वपल्लीराधाकृष्णन। ठीक है दोस्तों, शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो हमने आज इस वीडियो में इतनी जानकारियाँ जुटाई हैं। दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और अगर आप शिक्षक टीचर टीचिंग एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इस चैनल को ज़रूर फॉलो करिएगा। वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching दोस्तों।